हेलो एवरीवन, मैं एडवोकेट कीर्ति भारद्वाज आज आपका आपके अपने YouTube channel Bhardwaj law classes में एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने गोलकनाथ का केस लेकर आई हूँ। One of the most important case law in the constitution. Constitution को डिस्कस करें और GOLAKNATH CASE के बारे में ना डिस्कस करें, ऐसा हो नहीं सकता। अगर आपको आपके अपने चैनल पर आ रही वीडियोस पसंद आए तो चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा and also press the bell icon so that आपको रेगुलरली नोटिफिकेशंस मिलती रहें। अगर आपको इन नोट्स की पीडीएफ चाहिए तो आप TELEGRAM Group को ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। वहाँ पर आप इनके अलावा भी डेली बेसिस पर मैं नोट्स डालती हूँ, वहाँ से आप उनको फ्री डाउनलोड कर सकते हैं और एट विदाउट एनी कॉस्ट। अगर आपको आपके चैनल पर कोई नया सब्जेक्ट पढ़ना है, कोई आप चाहते हैं कि मैं नया सब्जेक्ट डिस्कस करूं, तो उसको आप कमेंट बॉक्स में लिखेगा। जो भी आप सब्जेक्ट लिखेंगे that will be our next subject, जिसके बारे में हम डिटेल डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं गोलकनाथ का case without wasting the further time. Golaknath versus state of Punjab, one of the most important case law in the constitutional. कब का केस है भैया? 1967 का। पहली बात, इससे पहले क्या हुआ था? Shankari Prasad versus union of India 1951 और Sajjan Singh versus state of Rajasthan 1965, इन दोनों केसेस को गोलकनाथ वाले केस ने ओवर रूल कर दिया था। ठीक है, इन दोनों केसेस को भैया गोलकनाथ के केस ने ओवर रूल कर दिया था और हेल्ड किया था कि फंडामेंटल राइट्स जो हैं आपकी अमेंड नहीं की जा सकती। इस केस लॉ से प्रोस्पेक्टिव ओवर रूलिंग जो है वो पिक्चर में आई थी। अगर एग्जामिनर जो है आपका पूछ ले कि डॉक्ट्राइन ऑफ प्रोस्पेक्टिव ओवर रूलिंग कौन से केस लॉ से आई थी, तो भैया प्रोस्पेक्टिव ओवर रूलिंग आपकी Sajjan Golaknath versus state of Punjab वाले केस से आई थी। इस केस के फैक्ट्स को डिस्कस करते हैं। फैक्ट्स में क्या है, गोलकनाथ और उनके परिवार के पास 500 एकड़ ज़मीन थी पंजाब में। ठीक है, पंजाब में उनके पास ज़मीन थी। पंजाब गवर्नमेंट ने क्या किया, एक लॉ बना दिया, Punjab securities and land tenure act. ठीक है, इस एक्ट के आने के बाद क्या कहा गया कि गोलकनाथ और उनका परिवार जो है मैक्सिमम भैया 30 एकड़ ज़मीन रखेगा और रेस्ट जो 470 एकड़ ज़मीन है वो ज़मीन आपकी गवर्नमेंट जो है कैप्चर कर लेगी। तो यहाँ पर जो एग्रीव्ड पार्टी थे मिस्टर गोलकनाथ जी, उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक रिट पिटीशन दायर की। रिट पिटीशन आपकी सुप्रीम कोर्ट में दायर होगी आर्टिकल 32 में, और आर्टिकल 226 में ये हाई कोर्ट में दायर होगी। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में दायर की।
और उन्होंने कंटेंट क्या किया उसमें, challenging the validity of the law, that is this act, Punjab securities and land tenure act, और कहा कि फंडामेंटल राइट्स, ये जो एक्ट है, ये जो पंजाब कोर्ट ने, पंजाब गवर्नमेंट ने जो एक्ट बनाया है, Punjab securities and land tenure act, ये एक्ट जो है मेरी फंडामेंटल राइट जो कि है राइट टू प्रॉपर्टी, उसको इन्फ्रिंज कर रहा है, उसको वॉयलेट कर रहा है। तो इश्यूज क्या हेल्ड हुए, whether the parliament has absolute power to amend fundamental rights under article 13 clause 2, ये हमारा इशू इस केस लॉ से रेज किया गया। तो कोर्ट ने क्या हेल्ड किया, कोर्ट ने भैया हेल्ड किया कि कोर्ट ने उससे पहले बोला कि Constitution which has given power to the legislature, अगर संविधान जो है लेजिस्लेचर को कानून बनाने की पावर देता है तो वो कानून को डिस्ट्रॉय करने की पावर भी नहीं देगा कि भैया लेजिस्लेचर को एक तरफ से तो कानून बनाने की पावर दे दी और दूसरी तरफ उसको डिस्ट्रॉय करने की पावर दे दी। तो हेल्ड क्या हुआ कि parliament has no rights at all to amend the fundamental rights. तो यहाँ से जो हमारा इंपॉर्टेंट हमें याद रखना है कि डॉक्ट्राइन ऑफ प्रोस्पेक्टिव ओवर रूलिंग इस केस लॉ से आया था और पार्लियामेंट के पास कोई भी पावर नहीं है कि वो आपके फंडामेंटल राइट्स को जो है अमेंड करे। लेकिन ये जो केस लॉ है ये लंबा एग्जिस्ट में नहीं रहा और इस केस लॉ को जो गोलकनाथ का केस है was not existed for a long tenure and it was overruled by Keshav Nandan Bharti case. Keshav Nandan Bharti case से जो है आपका गोलकनाथ का केस रिपील कर दिया गया था, ओवर रूल कर दिया गया था और केशव नंदन भारती केस को हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर आपको Bhardwaj Law Classes के पेड ग्रुप के साथ जुड़ना है, जो कि Constitution का बैच है, Constitution का बैच जो है हमारा भैया 1 जून से स्टार्ट होने वाला है, जिसका डेमो 28 और 29 तारीख को रखा जा रहा है। गूगल मीट पर आपकी क्लासेस होंगी, जिसकी फीस 2000 rupees may be given in 2 instalment. ठीक है, 2000 फीस है, 2000 फीस को आप 2 बार करके दे सकते हैं। और आपको अगर कोई क्वेरी है या आप डेमो ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप दिए गए नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप करके क्वेरी ले सकते हैं। और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि कौन सा नेक्स्ट सब्जेक्ट आप लोग पढ़ना चाहते हैं। तो चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं। In the next video we will discuss Keshav Nandan Bharti case that will be soon on your channel, आपके अपने चैनल पर आएगा। जब तक कि नेक्स्ट वीडियो नहीं आता, चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, साथ बनाए रखिएगा और पढ़ते रहिएगा। All the best, thank you. पढ़ते रहिए, साथ बनाए रखिए।